और चलिए सीधा रुख करेंगे ब्रेकिंग न्यूज का। Canada के ब्रैम्पटन से बड़ी जानकारी सामने आ रही है। तो Canada के ब्रैम्पटन में मंदिर पर हमला किया गया है। तो रविवार को हिंदू मंदिर में आए लोगों पर खालिस्तानी समर्थकों ने हमला कर दिया। हमलावरों के हाथों में खालिस्तानी झंडे थे। उन्होंने मंदिर में मौजूद लोगों पर लाठी डंडे भी बरसाए। तो घटना का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं इस घटना की कनाडाई प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने निंदा की है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर कहा कि ब्रैम्पटन में हिंदू सभा मंदिर में हुई हिंसा को स्वीकार नहीं किया जा सकता। हर कनाडाई को अपने धर्म का स्वतंत्र और सुरक्षित तरीके से पालन करने का पूरा अधिकार है। वहीं Canada के विपक्षी नेता पियरे पॉलिवरे ने कहा कि ऐसे हमले पूरी तरह से अस्वीकार्य हैं, इसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। वहीं Canada के सभी लोगों को शांति से अपने धर्म का पालन करना चाहिए। घटना के बाद से इलाके में तनाव है, भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती है। वहीं आपको बता दें कि Peel regional police chief Nishan Duraiappah ने लोगों से संयम बरतने की अपील की है। उन्होंने कहा कि हिंसा और अपराध को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो ओंटारियो सिख गुरुद्वारा परिषद ने ब्रैम्पटन में हिंदू सभा मंदिर के बाहर हुई हिंसा की निंदा की। उन्होंने कहा कि मंदिर के बाहर की घटना हमारे समुदाय में समझ और आपसी सम्मान की आवश्यकता की एक दुखद याद दिलाती है। ओएसजीसी सभी समुदाय के सदस्यों की सुरक्षा और कल्याण सुनिश्चित करने और ऐसे माहौल का समर्थन करने के लिए प्रतिबद्ध है जहां लोग अपनी मान्यताओं की परवाह किए बिना सुरक्षित और सम्मानित महसूस कर सकें। हम स्थानीय अधिकारियों से इस घटना की गहन जांच करने का आह्वान करते हैं। और अब आपको बता दें कि ये पूरा मामला लगातार तूल पकड़ रहा है और कुछ तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें आपके साथ साझा कर रहे हैं। और ये भी एक फैक्ट है कि ये कोई पहली दफा नहीं है, इससे पहले भी कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। तो Canada में मंदिर पर खालिस्तानी समर्थकों का हमला, तो Canada के ब्रैम्पटन में मंदिर पर हमला किया गया है। तो Canada के ब्रैम्पटन में मंदिर पर खालिस्तानी समर्थकों ने हमला किया। तस्वीर भी आपके साथ साझा कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, खालिस्तानी समर्थकों ने मंदिर परिसर में मौजूद श्रद्धालुओं के साथ मारपीट भी की। और जानकारी मिल रही है कि यह घटना रविवार की है, जब मंदिर में आए लोगों पर खालिस्तानी समर्थकों ने हमला कर दिया। हमलावरों के हाथों में खालिस्तानी झंडे थे। तो घटना का यह पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद मामले ने अब तूल पकड़ लिया है। उसके बाद Canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने इस घटना की निंदा की है। साथ ही ओंटारियो सिख गुरुद्वारा परिषद ने भी इस घटना की निंदा की है।
वहीं हिंदू मंदिर पर हुए हमले को लेकर कई कनाडाई सांसदों ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर भी कुछ जानकारी शेयर की है, कुछ वीडियोस भी शेयर की है। तो इस घटना की कनाडाई प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने निंदा की। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा, ब्रैम्पटन में हिंदू सभा मंदिर में हुई हिंसा को स्वीकार नहीं किया जा सकता। हर कनाडाई को अपने धर्म का स्वतंत्र और सुरक्षित तरीके से पालन करने का अधिकार है। और बाकायदा आपको उनके सोशल मीडिया हैंडल की कुछ तस्वीर दिखा रहे हैं, कटआउट दिखा रहे हैं। तो Canada के विपक्षी नेता ने भी इस हमले की निंदा की है, इसे अस्वीकार्य बताया। तो Canada के सभी लोगों को शांति से अपने धर्म का पालन करना चाहिए, ये बात भी लिखी। तो घटना के बाद से इलाके में तनाव बना हुआ है, लेकिन स्थिति बहाल कब तक होगी, स्थिति सामान्य कब तक होगी, और इस तरीके से श्रद्धालुओं पर अगर हमले होते रहते हैं तो फिर सुरक्षा की गारंटी कौन लेगा, Canada की सरकार क्या कर रही है? तो खालिस्तानी समर्थकों ने मंदिर पर हमला किया, मंदिर में आए श्रद्धालुओं पर हमला किया। इसकी तस्वीर भी हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। और ये भी एक फैक्ट है कि ये कोई पहली दफा नहीं है, इससे पहले भी कई दफा इस तरह के मामले सामने आ चुके हैं। तो क्या अब ये सवाल पूछना मुनासिब हो सकता है, ज़रूरी हो सकता है कि जिस तरह का सिनेरियो Canada में बना हुआ है, चुनाव से पहले इस तनाव के मायने क्या हैं, ये भी एक बड़ा पॉइंट। कनाडाई पीएम जस्टिन ट्रूडो ने भले ही इस पूरे मामले में निंदा की हो, इसे अस्वीकार्य बताया हो, लेकिन हिंदू मंदिरों की सुरक्षा, संरक्षण और हिंदुओं की सुरक्षा, इसको कैसे सुनिश्चित करेंगे Canada पीएम जस्टिन ट्रूडो, ये सीधा सवाल उनसे। जो Canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो निज्जर हत्या मामले में भारत पर निराधार और बेबुनियाद आरोप लगा रहे थे, वो पीएम जस्टिन ट्रूडो हिंदू मंदिरों और हिंदुओं की सुरक्षा के लिए क्या कर रहे हैं? केवल ट्वीट करने से काम हो जाएगा क्या? केवल अपनी सांत्वना देने से काम हो जाएगा क्या? केवल अपनी संवेदना व्यक्त करने से काम हो जाएगा क्या? लेकिन हिंदू मंदिरों के संरक्षण की बात हो, हिंदुओं के संरक्षण की बात हो, उनकी सिक्योरिटी की बात हो, सुरक्षा की बात हो, इस बात को जस्टिन ट्रूडो कैसे सुनिश्चित करेंगे?
महज एक ट्वीट करके, अपनी संवेदना व्यक्त करके, या फिर जमीनी स्तर पर कुछ इंप्लीमेंट करके, ताकि पूरे Canada में ऐसा माहौल बनाया जा सके कि सभी भाईचारे के साथ रह सकें, बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के।